Hello guys, welcome back to new video. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगने वाला है एडमिशन के टाइम। Jharkhand Polytechnic के किसी भी कॉलेज में अगर आप एडमिशन करवाओगे तो एडमिशन के टाइम आपको ये सब कॉलेज डॉक्यूमेंट लगेगा ही। और एक भी डॉक्यूमेंट अगर आपका मिसिंग रहा तो एडमिशन समझ लो आपका कैंसिल हो गया। तो ये सब डॉक्यूमेंट आप आपको लेके जाना है एडमिशन के टाइम में। और ये सब ये भी बताने वाला हूँ कि ये सब डॉक्यूमेंट आपको कहाँ से मिलने वाला है या फिर बनवा अगर बनवाना है तो कहाँ से आप बनवा सकते हो, ये भी इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले Jharkhand Polytechnic का जो आप एंट्रेंस एग्जाम देने गए थे उसमें जो आपका एडमिट कार्ड निकला था वो आपको लगेगा, वो आपको ओरिजिनल लगेगा क्योंकि उसमें जो आप एग्जाम देने गए होंगे वहाँ पे एक टीचर ने साइन भी किया होगा तो वो आपको ओरिजिनल लगेगा। अगर आपका ओरिजिनल कहीं भुला गया है, जेरोक्स भी है तो वो, वो भी अगर मतलब चल जाएगा, लेकिन उससे उसके लिए आपको एफआईआर करवाना होगा पुलिस स्टेशन में कि आपका वो जो डॉक्यूमेंट था वो भुला गया है, तो उसका ओरिजिनल कॉपी लगेगा जो आपका एडमिट कार्ड था। उसके बाद वो हो गया। उसके बाद फिर जो आपका पॉलिटेक्निक एंट्रेंस हो गया उसका जो रिजल्ट आया उसका आपको रिजल्ट कार्ड लगेगा, जिसमें कि आपका सीएमएल रैंक दिया हुआ है, कौन सा सब्जेक्ट में कितना मार्क्स आया है, आपका रोल नंबर भी दिया हुआ है आपका फोटो के साथ, वो आपका रिजल्ट लगेगा। उसका नेक्स्ट डॉक्यूमेंट का बात कर लेते हैं तो उसके बाद आपको लगेगा अलॉटमेंट लेटर। अभी जो आप काउंसलिंग कर रहे हैं, कॉलेज फिल कर रहे हैं, कौन सा कॉलेज चाहिए आपको, कौन सा ब्रांच, ये काउंसलिंग खत्म होने के बाद फिर आपका अलॉटमेंट लेटर आएगा जिसमें कि आपका कॉलेज अलॉट हो गया होगा, वो आपका अलॉटमेंट लेटर फिर आपको डाउनलोड करने मिलेगा, फिर वो डाउनलोड करके वो ले जाना है आपको। और जो एडमिट कार्ड था वो तो ओरिजिनल ले जाना है, लेकिन रिजल्ट जो है और अलॉटमेंट लेटर है ये आप प्रिंट आउट ले जाना है, क्योंकि ये सब जितना बार प्रिंट लीजिएगा उतना बार ये ओरिजिनल है, तो इसमें कोई मतलब दिक्कत नहीं होगा। आपका एडमिट कार्ड अगर भुला गया तो उसमें आपको प्रॉब्लम होने वाला है, तो इसलिए उसका एफआईआर करवाना होगा। उसके बाद फिर रिजल्ट और अलॉटमेंट लेटर हो गया, ये दोनों आपको प्रिंट आउट ले जाना है। उसके बाद हम आ जाते हैं टेंथ का डॉक्यूमेंट में। जो भी आप लोग अभी तक टेंथ पास आउट हो गए या फिर जो भी आपका हायर क्वालिफिकेशन है वो सब भी लगेगा और टेंथ का भी लगेगा। अगर आप ट्वेल्थ किए हुए हैं तो टेंथ का भी लगेगा, ट्वेल्थ का भी लगेगा। और अगर आप टेंथ करके एडमिशन लेने वाले हैं पॉलिटेक्निक में तो आपका सिर्फ टेंथ ही का लगेगा। तो टेंथ में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले आपका टेंथ का जो बोर्ड एग्जाम हुआ था उसका एडमिट कार्ड लगेगा। उसके बाद एग्जाम का रिजल्ट भी आ चुका है, उसके बाद एग्जाम का रिजल्ट आ गया तो उसमें आपको मैथ्स में आपको मार्कशीट लगेगा टेंथ का। उसके बाद फिर टेंथ का मार्कशीट हो गया। उसके बाद फिर आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट मिलेगा, मिलेगा जो कि आता है आपके बोर्ड से ही आता है। सीबीएसई में हो सकता है थोड़ा टाइम लग जाए, Jharkhand Polytechnic में साथ में जल्दी आ जाता है, मतलब कोई कोई झारखंड बोर्ड में हो सकता है जल्दी आ जाता है, सीबीएसई में हो सकता है थोड़ा टाइम लगता है। तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट मतलब थोड़ा बाद में भी देने से चलेगा, लेकिन मतलब वो सबको लगता ही है मतलब। तो अगर आपका आपका बोर्ड में मतलब आपके स्कूल में नहीं आया है तो प्रॉब्लम हो सकता, मतलब आपका बोर्ड में आ चुका, आपका बोर्ड जैसे जैक बोर्ड है तो जैक बोर्ड में बाकी सब स्कूल में अगर माइग्रेशन सर्टिफिकेट आ चुका है, सिर्फ आप ही के स्कूल में नहीं आया है तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है। अगर किसी भी स्कूल में नहीं आया तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला। उसी तरह अगर अगर आपका सीबीएसई बोर्ड है तो सीबीएसई बोर्ड में अगर किसी का माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं आया है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, सिर्फ आप ही के पास नहीं आया है बाकी सबके पास है तो फिर आपको प्रॉब्लम होने वाला। इसलिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट अपने स्कूल में पता कर लेना कि आया है कि नहीं आया, अगर आया है तो वो भी ले लेना। उसके बाद आपका एडमिट कार्ड तो पहले ही मिल जाता है बोर्ड एग्जाम के लिए। बोर्ड एग्जाम में उसके बाद टेंथ का जो मार्कशीट है वो भी टेंथ का मार्कशीट, उसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट ये आपका बोर्ड से आएगा जो कि आपको अपने स्कूल से ले लेना है। उसके बाद फिर आपको अपने स्कूल से ट्रांसफर सर्टिफिकेट लेना है या फिर टीसी उसको बोलते हैं या स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट बोलते हैं। अगर आप ट्वेल्थ की कर रहे थे तो ट्वेल्थ में आपको अगर किसी कॉलेज में थे तो वो कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट हो गया, तो वो आपको लेना है। मतलब कॉलेज में आप कॉलेज छोड़ रहे हो या फिर जो टेंथ में जो आप टेंथ में जो आप पढ़ रहे थे वो स्कूल वो स्कूल आप छोड़ रहे हो, वो आपको सर्टिफिकेट लेना है, टीसी या बहुत जगह इसको transfer certificate, school leaving certificate बोलते हैं, तो वो आपको ले लेना है। उसके बाद फिर आपको लगेगा मैट्रिकुलेशन पासिंग सर्टिफिकेट। एक पासिंग सर्टिफिकेट भी आता है बहुत जगह, जो झारखंड बोर्ड में होता है पासिंग सर्टिफिकेट और पासिंग सर्टिफिकेट और माइग्रेशन एक ही साथ जुड़ा हुआ रहता है, तो और सीबीएसई बोर्ड में अलग अलग आता है, तो आपको ये भी लगेगा। अगर आपका पासिंग सर्टिफिकेट नहीं आया है आपके किसी बोर्ड में अगर नहीं आया तो भी ये चल जाएगा, लेकिन आपको चाहिए होगा। अगर अगर दूसरे स्कूल में आ गया है तो आपको आपको भी लगेगा। तो पासिंग सर्टिफिकेट ये भी आपके बोर्ड से आएगा, तो अगर जैक बोर्ड में है या सीबीएसई बोर्ड में, वहाँ से अगर आपका आ गया है पासिंग सर्टिफिकेट तो वो भी अपने स्कूल से ले लेना है। उसके बाद आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगेगा जो कि आपको स्कूल देगा। इससे पहले जो ट्रांसफर सर्टिफिकेट था वो भी आपको स्कूल देने वाला था। उसके बाद फिर आपका आ जाएगा कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ये भी आपको स्कूल देने वाला है, तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी ले लेना है आप। उसके बाद फिर आपको लगेगा passport size photo. Passport size photo कम से कम आठ ले जाना अपना। उसके बाद फिर और वो फोटो मतलब आप अपना जो जहाँ भी फोटो खिंचवाने जाओगे वहाँ पे वो फोटो अपने जीमेल में भी भिजवा लेना, क्योंकि बाद में भी अगर जरूरत पड़ेगा तो वो वाला फोटो यूज़ करना तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। तो कहीं भी अगर फोटो स्टूडियो जाते हो फोटो खिंचवाने तो आठ कॉपी इसका निकलवा लेना, हो सकता है और ज़्यादा भी निकलवा लेना क्योंकि बाद में भी काम आने वाला फोटो। और उसके बाद फिर वो फोटो अपने जीमेल में भी भिजवा लेना, क्योंकि कॉलेज जब चले जाओगे आप तो वापस से अपने घर नहीं ना जाओगे फोटो निकलवाने के लिए, इसलिए वो फोटो अपने जीमेल में भी भिजवा लेना। कॉलेज के आसपास जो भी स्टूडियो होगा वहाँ पे जाकर आप निकलवा सकते हो। ये सारा जितना भी डॉक्यूमेंट मैं बताया जो कि आपको स्कूल से मिलने वाला है, ये सब अपना लेमिनेशन करवा लेना। उसके बाद कॉलेज, क्योंकि ये सब कॉलेज में आपका सबमिट होने वाला है, उसके बाद आपको ये डिप्लोमा जब पास आउट करेगा या फिर कॉलेज छोड़ेगा तभी मिलने वाला है, इसलिए ये सब लेमिनेशन करवा के कॉलेज में सबमिट करना ताकि आपका डॉक्यूमेंट सही सलामत रहे। उसके बाद फिर आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट डॉक्यूमेंट के बारे में। उसके बाद आपको लगने वाला है आधार कार्ड, इसका फोटो कॉपी लगेगा, ओरिजिनल आप ले जाना, अगर जरूरत पड़ेगा दिखाने के लिए तो दिखा देना। उसके बाद आप इस आधार कार्ड जो है इसका आपको प्रिंट आउट ले जाना तो भी काम चल जाएगा। आधार कार्ड के बाद हम लोग बात कर लेते हैं नेक्स्ट डॉक्यूमेंट के बारे में, जो कि आपको बहुत लोग सबको बनवाना पड़ता है। उसके बाद ये सब डॉक्यूमेंट मतलब सबको जाके बनवाना पड़ता है अपने ब्लॉक में। तब सबसे पहले बात कर लेते हैं रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। ये आपको सबको ही को लगने वाला है, जो भी Jharkhand Polytechnic में आप एडमिशन लेने वाले हो सबको ये लगने वाला है रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। तो ये आप बनवा सकते हो अपने मतलब जि, आप जिस ब्लॉक में रहते हो उस ब्लॉक में जो ब्लॉक का ऑफिस है वहाँ पे जा चले जाओ, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। वहाँ पे पता करना कि कहाँ बनेगा ये सब सर्टिफिकेट, तो वहाँ से आप बनवा सकते हैं। या फिर आपके गूगल मैप में सर्च करना, आपका नियर बाई जो भी प्रज्ञा केंद्र अवेलेबल है या सीएससी सेंटर या फिर या फिर डिजिटल सेवा केंद्र, ये सब जगह पे मतलब ये डॉक्यूमेंट बनता है, तो वहाँ जाके आपको बनवाना पड़ेगा ये सब। तो बनवाने मतलब एक थोड़ा टाइम लग जाता है, इसलिए अगर अभी तक आप बनवाए नहीं हो तो अभी जाके अभी से चले जाओ, क्योंकि एक दो महीना लग जाता है। तत्काल में भी बनवाओगे तो एक महीना कम से कम लग जाएगा बहुत जगह पे। मतलब ये अलग अलग ब्लॉक में अलग अलग टाइम लगता है बनने में, इसलिए कहीं एक महीना भी लग जाता है, कहीं दो महीना भी लग सकता है, मतलब दो महीना कम चांस है, डेढ़ महीना तक लग सकता है। इसलिए अगर अभी तक बनवाए नहीं हो तो जल्दी से मतलब देख लो ये वीडियो, नोट कर लो क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, उसके बाद जाके बनवा लो। बनवाने में आपको बहुत सारा मतलब आप वहाँ जाके पूछ लेना क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। उसके बाद आगे देख लेते हैं रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट जो है ये आपको सबको लगने वाला है। इसमें आप सीओ से भी बनता है, एसडीओ से भी बनता है, डीसी से भी बनता है, तो ये तीनों में भी आप किसी में भी बनवा सकते हो। सबसे जल्दी जो बनेगा वो सीओ वाला बनेगा, उसके बाद एसडीओ वाला बनेगा, उसमें एसडीओ में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा और डीसी वाले में और थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो सीओ वाला भी बनवा लोगे तो उसमें कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। मतलब ये जो सीओ, एसडीओ और डीसी है ये अलग अलग लेवल है। सीओ मतलब सर्कल ऑफिसर और उसके बाद एसडीओ, उसके बाद इसका डीसी, जो डीसी है पूरे डिस्ट्रिक्ट का है तो वो उनके पास जो सारा डिस्ट्रिक्ट का डॉक्यूमेंट जाता है, बन, जो भी अप्रूव करना रहता है वो सारा डिस्ट्रिक्ट का जाता है, इसलिए उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो सीओ वाला है जो वो आपको जल्दी अप्रूव हो जाएगा, वो जल्दी बन जाएगा। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो सीओ वाला बनवा लेना। उसके बाद अगर आपका कैटेगरी से सीट अलॉट हुआ है, मतलब अगर आप B C one, B C two, S T, S C ये सबसे अगर आपका सीट अलॉट हुआ है तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा। ये भी आप सीओ, एसडीओ और डीसी तक बनवा सकते हो, तीनों काम, तीनों से काम बन जाएगा आपका। तो आपका अगर कैटेगरी से सीट अलॉट हुआ है तो आपको ये सर्टिफिकेट लगेगा। उसके बाद ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, जो भी अब ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का सीट जिनको अलॉट हो रहा है उनको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट लगेगा। ये जो जनरल कैटेगरी के होते हैं वो अगर ई डब्ल्यू एस कोटा से अगर सीट ले रहे हैं तो उनको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट लगेगा। ये भी मतलब आपको ब्लॉक में ही बनने वाला है, कास्ट सर्टिफिकेट भी आपका ब्लॉक में ही बनने वाला है या फिर प्रज्ञा केंद्र जो होता है। उसके बाद फिर आपको अगर टी एफ डब्ल्यू कोटा से सीट मिल रहा है तो उसमें आपको इनकम सर्टिफिकेट लगेगा। और टी एफ डब्ल्यू में आप देख लेना कि एक और वीडियो भी डला हुआ है, उसमें मतलब मिनिमम आपका मतलब मैक्सिमम आपका इनकम कितना होना चाहिए तभी वो सर्टिफिकेट बनेगा, मतलब वो आपको टी एफ डब्ल्यू सीट मिलेगा। इनकम सर्टिफिकेट जो है वो आपका इनकम सर्टिफिकेट में आपका उतना इनकम होना चाहिए, उससे अगर ज़्यादा होता है तो टी एफ डब्ल्यू सीट आपको मिलने वाला नहीं है। इसलिए इनकम सर्टिफिकेट मतलब जो टी एफ डब्ल्यू से जो अप्लाई किए हैं और जो टी एफ डब्ल्यू सीट इनको अलॉट हो रहा है उनको इनकम सर्टिफिकेट भी लगेगा और ये भी आपका ब्लॉक में ही बनने वाला है। उसके बाद फिर आपको बनवाना पड़ेगा मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट। ये आपका कोई भी रजिस्टर्ड डॉक्टर बना देगा, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ गवर्नमेंट डॉक्टर ही बनवा सकता है। प्राइवेट में भी जो डॉक्टर रजिस्टर होता है, मतलब जो रजिस्ट्रेशन होता है वो गवर्नमेंट के अंडर होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ गवर्नमेंट डॉक्टर ही ये सर्टिफिकेट बनवा सकता है, बस गवर्नमेंट के अंडर वो डॉक्टर रजिस्टर होना चाहिए। ऐसा भी नहीं, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई भी डॉक्टर से बनवा लेते हैं या क्लिनिक पे चले जाते हैं बनवा लेते हैं, अगर मतलब वो रजिस्टर नहीं है तो वो सर्टिफिकेट आपका वैलिड नहीं होगा। उसके बाद बहुत सारा कॉलेज में एक स्पेसिफिक फॉर्मेट चलता है कि इसी फॉर्मेट में आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना होगा, तो उसके लिए जो भी कॉलेज आपको अलॉट होता है उसमें अब Telegram group में जाके मैसेज करना कि इस कॉलेज में अगर कोई स्पेसिफिक मतलब चल रहा है कि इस फॉर्मेट में बनवाना होगा, तो वहाँ पे आप मतलब आपको स्टूडेंट भेज देगा, तो उससे उस तरह से आप बनवा लेना। तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक दो दिन मतलब बस आपको डॉक्टर के पास जाके वो बनवाना होगा। तो इसमें आप देख लेना मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट हो गया। उसके बाद आपको लगेगा एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट, ये आपका कोर्ट में बनेगा। हर एक डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग कोर्ट होता है, तो वहाँ पे आप मतलब कोई भी रजिस्टर लॉयर से मतलब आप बात कीजिएगा जो कि आपको बनवा देगा ये एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट। ये मतलब इसमें आपको दो सौ से चार सौ रुपया देना पड़ेगा। तो अगर आप नहीं बनवाते हैं तो आप जो कॉलेज अलॉट होता है वहाँ के स्टूडेंट से पूछ लीजिएगा कि ये कॉलेज के पास बनता है कि नहीं। तो एडमिशन के टाइम मतलब बहुत सारा लॉयर आ जाते हैं कॉलेज के पास जो कि ये सर्टिफिकेट उसी टाइम बन, बना देते हैं सबका। तो जिस भी कॉलेज जो आपको अलॉट होता है तो उस ग्रुप में पूछ लेना कि उस कॉलेज के आसपास बनता है कि नहीं, तो आप उस टाइम भी बना सकते हैं, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मतलब फॉर्मेट पहले से रेडी होता है, बस आपका नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर आपका डिटेल भर देगा, वो सर्टिफिकेट बन जाएगा। ये सर्टिफिकेट मतलब एक स्टाम्प पेपर में बनता है, जो कि मतलब कितना का होता है वो हमको याद नहीं आ रहा है, बीस तीस रुपया का स्टाम्प पेपर होता है, उसमें बनता है। उसमें फिर आप लॉयर का साइन रहता है, उसके बाद बार काउंसलिंग का साइन रहता है, मतलब या तो जज का साइन रहेगा, जज तो साइन करने आएगा नहीं इतना छोटा मोटा डॉक्यूमेंट पे, तो बार काउंसलिंग से साइन करवाना रहता है। तो जो कॉलेज के सामने जो आते हैं लॉयर, वो मतलब ये सब पहले से साइन करवा के रखते हैं, जो भी आपका डिटेल वो फिल कर देंगे, आपका सर्टिफिकेट बना देंगे। और ये मतलब दो को लगेगा, अगर आप माइनर हैं मतलब 18 से कम है तो आपके पेरेंट्स की तरफ से भी एक एंटी रैगिंग लगेगा, एक आपके तरफ से भी एंटी रैगिंग लगेगा। और अगर आपका 18 प्लस हो चुका है तो सिर्फ आप, आपके आप सिर्फ अपना एंटी रैगिंग दीजिएगा तो भी काम चल जाएगा। उसके बाद गैपिंग सर्टिफिकेट का बात कर लेते हैं। गैपिंग सर्टिफिकेट उनको लगेगा जो कि गैप लिए हुए हैं अपना एजुकेशन में। बहुत लोग टेंथ कर लेते हैं, फिर एक साल बैठ जाते हैं, फिर सोचते हैं कि क्या करें नहीं करें, फिर पॉलिटेक्निकल एंट्रेंस दे देते हैं तो निकल जाता है, तो एडमिशन लेने चले जाते हैं। तो टेंथ के बाद एक साल जो बैठ गए हैं तो वो आपको उस वो एक साल में तो आप कुछ किए नहीं है, कहीं एडमिशन भी नहीं लेके रखे थे या फिर आप कोई कोर्स भी नहीं कर रहे थे, तो उसमें आपको बताना होगा कि एक साल जो है वो, वो आपका गैप हो गया। तो ये भी आपका कोर्ट में ही बनेगा, एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट और गैपिंग सर्टिफिकेट, तो ये दोनों आपको कोर्ट में बनने वाला है। एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट है ये तो आपको सबको लगेगा, लेकिन गैपिंग सर्टिफिकेट उन्हीं को लगेगा जिनका एजुकेशन में गैप आ गया। बहुत लोग ट्वेल्थ कर लेते हैं, उसका ट्वेल्थ करने के बाद भी एक साल कुछ नहीं करते हैं, फिर पॉलिटेक्निक में एडमिशन ले लेते हैं, तो वो लोग को भी गैपिंग सर्टिफिकेट लगेगा। मतलब जो भी जिनका भी एजुकेशन में गैप आया हुआ है उनको गैपिंग सर्टिफिकेट लगेगा। जो कि जिनका भी मतलब जब भी आप मार्कशीट सबमिट करने जाओगे तो वहाँ देखा जाएगा कि ये आपका पास आउट ईयर क्या है, वहाँ पे उस मतलब कब आप पास हुए हैं, उसके बाद फिर जब एडमिशन ले रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि बीच में गैप है एक साल का, तो उस वहाँ पे आपको गैपिंग सर्टिफिकेट लगेगा, तभी आपका एडमिशन होने वाला है। और जो लोग टेंथ करके ही एडमिशन ले रहे हैं या ट्वेल्थ करके ही एडमिशन ले रहे हैं तो ट्वेल्थ का मार्कशीट दिखा देंगे और टेंथ करके ले, टेंथ का तो वैसे सबमिट करना ही है, तो उनको गैपिंग सर्टिफिकेट नहीं लगने वाला है। तो जिनका एजुकेशन में गैप है उन्हीं को गैपिंग सर्टिफिकेट लगेगा। और एंटी रैगिंग और गैपिंग सर्टिफिकेट आपको कोर्ट से बनवाना है, ये याद रखना। ये भी मतलब ट्राई करना एक सप्ताह पहले ही मतलब बनवा के रखो लो, ताकि आगे चल के कोई प्रॉब्लम ना हो। और उसके बाद मेडिकल सर्टिफिकेट जो है वो भी आप वो आप किसी भी गवर्नमेंट के अंडर जो रजिस्टर किया हुआ डॉक्टर है उनसे आप बनवा सकते हो। उसके बाद फिर इतना जो भी आपका डॉक्यूमेंट का लिस्ट है इसका आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ग्रुप में भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ रहेगा। ये सारा डॉक्यूमेंट जो है उसका दो दो कॉपी जेरोक्स भी करवा लेना जो कि वहाँ सबमिट होगा। और उसका जितना भी सर्टिफिकेट आपको मिल रहा है ये सब जो भी आपको स्कूल से मिलने वाला है, ये जो भी आप बनवाओगे ब्लॉक में बनवाओगे, जो भी आप कोर्ट में बनवाओगे, ये मेडिकल डॉक्यूमेंट, फिटनेस डॉक्यूमेंट, उसके बाद जो फिटनेस सर्टिफिकेट है, ये सब सारा आप स्कैन करके मोबाइल से भी जो स्कैनर ऐप आता है उससे भी स्कैन करके कम से कम अपना एक जीमेल फोल्ड मतलब अपना गूगल ड्राइव में अपलोड करके रख लेना, क्योंकि ये सब जब आपका कॉलेज में सबमिट हो जाएगा तो फिर ये सब मतलब आपको मिलने वाला थोड़ा मिलने में हो सकता है टाइम लग जाए। फिर अगर आप कहीं अप्लाई करोगे, कोई फॉर्म अप्लाई करोगे तो वहाँ सबमिट करना रहेगा, तो फिर आपको ये डॉक्यूमेंट कहाँ से लाओगे। इसलिए ये सब सारा स्कैन करके अपना गूगल ड्राइव में अपलोड करके रख लेना। और जो आपको पहले बताया था, जो लोग जो सब डॉक्यूमेंट ओरिजिनल था वो सब अपना लेमिनेशन करवा के ही कॉलेज में सबमिट करना। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो Helpful लगा होगा। अगर कोई भी डाउट हो या प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट करना, और Telegram group में भी मैसेज कर सकते हो, वहाँ चार हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट जैसे कि ज्वाइन कर चुके हैं। आपको आप मतलब।
आपको वहाँ पे नोट्स और डिप्लोमा से first semester second semester, diploma का फर्स्ट सेमेस्टर लेके लास्ट सेमेस्टर तक आपको सारा नोट्स और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिल जाएगा, आपको गाइडेंस मिल जाएगा कि आपको एग्जाम के लिए कैसे प्रिपेयर करना है। तो कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसके लिए Telegram group है और नीचे कमेंट कर सकते हो। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय।